पूंचे उसमें कोशेर से अरे अकसिसे कमोर्व फॉशन कोशेAI अरिक्साइस से थैम्हारें जिसमें पॉशनी से 16.1 स्पूशनी होंगे वह बाहरा है। इस में इस अपना इस सारी कोशैंस केशसे अरे से direct a photograph of bacteria enlarged 50,000 times attain a length of 5 cm as shown in the diagram what is the actual length of the bacteria if photograph is enlarged 20,000 times only what would be its enlarged length ठीक है question में क्या पूछा हम से कि कोई bacteria की photo थी जिसको हमने क्या करा था 50,000 times enlarged का means क्या है कि यह मालो हमने से zoom करा ठीक है यानि कि zoom करके हमारे क्यों इमेज बढ़ी हो जाती है जब ने इस bacteria थो हमारा बहुत ही छोटा सा होगा जब ने उसे 50,000 times हमने उसे enlarged करा तब जा कि उसकी length जो हमें मिली वो ही 5 cm की हमसे पूछा है कि अगर हम उसकी length को यानि कि उस bacteria को 20,000 times enlarged करें ठीक है पहला हमने 50,000 time करा तो 5 cm की हमें length मिली अगर हम उसको 20,000 time करते हैं तो उसकी length कितनी होगी वो हमें find करना है इन question में क्या बताया था simple से सबसे पहले table बनाना नचे table एक बढ़ बनके और उसके बाद हमें के put करना है वापे इनकी values put करो cross multiply करो जो हमें find करना है वो हमें मिल जाएगा तो आपर देखो यह पर table किसका बनेगा सिबसे पहले कि होगए एक side photograph और bacteria enlarge 50,000 times यहनि की enlarge करो से कितना 50,000 times एक side तब इसकी क्या आजेगी enlarge length आजेगी यहाँ पर आजेगा इसकी enlarge length दूसरे side आएगी हमारा जो इसकी क्या था enlarge length और दूसरे side क्या आजेगी इसका attain length of 5 cm कि हमने उसे कितना enlarge करा और साथ में क्या आजेगी कि इसकी length कितनी भी दूसरे side क्या आजेगी इसकी length तो question में क्या था जह हमने उसको 50,000 times enlarge करा तो हमारी length कितनी मिली? 5 cm अगर हम उसको 20,000 times enlarge करते हैं तो उसकी length कितनी होगी? यह हमें find करनी है तो यहाँ पर हम क्या होता है? यह हमारी x1 होता है, यह x2, यह y1 and यह y2 हमें इस question में क्या करना है? जो y2 है इसकी value में find करनी है तो direct proportion आले जो formula है, उसमें put कर देंगे formula क्या था हमारे पास? x1 upon y1 equal to x2 upon y2 यह हमारा direct proportion का formula था ठीक है? यह जो हमारे table है direct proportion में क्योंकि यह क्यों हमारे है, decrease हो रहा है यहाँ पर 50,000 है, तो 5 cm इसको हमने decrease करें 20,000 यह हमारी length होगी, वो भी तो छोटी होगी न, 50,000 times करने में हमें 5 cm की length मेली 20,000 करने में छोटी length होगी, यानि कि decrease हो रहा है, यह भी decrease हो रहा है, यह क्या हमारा direct proportion तो direct proportion का हमना formula रखा, इसमें put कर दो values x1 होना है हमारा 50,000 y1 5 equal to x2 है 20,000 and y2 हमें find करना है, यहां से cross multiply कर देंगे y2 की value आईगी y2 multiply 50,000 equal to 20,000 multiply 5 हमें यहां पर y2 find करना है, तो जो 50,000 है, यहां आके divide में change हो जाएगा y2 equal to 20,000 multiply 5 divided by 50,000 इसको solve कर देंगे 3, 4, 0 से 4, 0 कर 5 से 5 y2 कितना कि हमारा 2 cm यानि कि y2 की value आगे हमारी 2 cm, यह हमें find करना था कि 50,000 times enlarge करना हमें, हमें 5 cm मिल रहा था 20,000 times enlarge करेंगे तो 2 cm हमें उस bacteria की length में यहां पर क्या आगया कि जो हमें length चाहिए थी वो कितनी हो गई हम लिख देंगे hence the length of bacteria equal to 2 cm, यह मैं find करना था, अब question number 5, 4, 5 हमें कर लिया, question number 6 देखो, यहां पर क्या लिखा है question number 6 है, in a model of a ship, the mast is 9 cm high, while the mast of the actual ship is 12 m high, if the length of the ship is 28 m, how long the model ship ठीक है, question हम से पूछे है, कि यहां पर हमारे पाल 2 ship है, एक के जो हमारी actual ship है, दूसरा उसका एक model बना के मतलब मॉडल तयार करा हुए, तो उसमें क्या है, कि जो हमारी model ship है, उसका जो mast है, mast के जो उपर आला पाट है, यह कितना model का, 9 cm है, while the mast of actual ship, जो real में हमारी ship है, उसका 12 m high, यह कितना है, 12 m उसका real height है, if the length of ship is 28 m, जो हमारी real ship है, अगर उसकी जो length है, वो है हमारी 28 m, तो जो हमारी model ship होगी, उसके हमारी length कितनी होगी, यह हमें find करना है, question number 6, सबसे पहले काम क्या है, table बनाने का, table हमारी किन किन से बनेगा, एक क्या जाएगा है हमारे, कि जो हमारी model की height है, यह फिर जो हमारे model की length है, दूसरा हमारे क्या जाएगी, actual length, ठीक है, तो एक साइड हैगी, इसकी length of, length of actual ship, दूसरा साइड क्या जाएगी, length of model ship, यह हमारे column बनेगा, तो length of actual ship, जो हमारी length थी, मास्ट की 12 meter, तो जो model की कितनी थी, 9 cm, यहाँ पर जो हमारी 12 meter थी, तो model की मास्ट की length थी, 9 cm, फिर question में, if the length of ship, अगर हमारी length ship की 28 meter है, तो model की length हमें find करनी है, length यहाँ पर कितनी है, 28 meter, तो जो model ship होगी, उसकी length कितनी है, वो हमें find करनी है, यहाँ पर रख दो, यह x1 हो गया, यह x2, यह y1 and यह y2, formula में put कर देंगे, formula x1 upon y1 equal to x2 upon y2, यह formula हो तो मारे direct proportion का, इसमें values put कर दो, x1 की कितनी value है, 12, y1 है 9, equal to x2 है 28 and y2 हमें find करना है, find कैसे होगा, cross multiply कर देंगे, 12 upon 9 equal to 28 divided by y2, इसका cross multiply, 12 multiply by 2 equal to 9 multiplied 28, यहाँ से y2 find हो जागा, y2 equal to 9 multiplied, 28 divided by 12, इसको फिर आगे हम solve करेंगे, जाँ से y2 के value आजेगे हमारी, y2 equal to, इसको cancel कर दो, यह किस्ते होगा सच्छल है, 3, 3 is a 9, 3, 4 is a 12, 4, 7 is a 28, ठीक है, यह cancel होगे हमारा 7 times, 4, 4 समने cancel कर रहे है, 4, 7 is a 28, तो y2 कितना आगे हमारा, 3 multiply 7, y2 equal to, 7, 3 is a 21 cm, जो हमारी model की जो हमारी length given है, model किसम हमारा, cm में, जो हमारी shape है, वो हमारी meter में, तो जो हमारी model की length आगे हो, कितना आगे, 21 cm, next question हमारे पास, question number 7, suppose 2 kg of sugar contain, 9 into 10 की पार 6 crystals, how many sugar crystals are there in, first 5 kg of sugar, second 1.2 kg of sugar, ठीक है, इस question में, क्या given है हमारे पास, कि जो 2 kg sugar थी, यानि कि 2 kg चीनी में, 9 into 10 की पार 6 crystal, crystal मतलब किया है, जो मारे चीनी के छोटे छोटे दान है, ठीक है, तो 2 kg चीनी में कितना यह है, 9 into 10 की पार 6, इसको normal form में लिखे, 3 के हो जाता है हमारे पास, 9 into 10 की पार 6, यह real में है कितनी value, 9 को multiply कर देंगे, 10 की पार 6 का मतलब, 1 के बाद 6 times 0, इसका multiply कर दें, यानि कि 2, 3, 4, 5, 6, 2 कीलो चीनी में, यानि कि 2 kg शूगर हमारे पास कितने crystals है, इतने crystals, ठीक है, आगे नाने दिया है, हमें find करना है, how many sugar crystals are there in, तो 5 kg शूगर हमारे पास कितने crystals होंगे, पहले पार्ट में हमें find करना है, दूसरे पार्ट में हमें find करना है, कि 1.2 kg शूगर में, कितने crystals होंगे, सबसे पहले इसका table बनाते हैं, question number 7, तो यह हमारा table बना, एक side क्योंगा हमारा, weight of sugar, दूसरे side आजाएगा number of crystals, कोशिन में हमें यह से value पता चल जाती है, सबसे पहले जाएगे भी number दे रहे हैं, यानि कि 2 kg, kg के हमारा weight है, यानि कि एक column हमारा weight को होगा, of sugar contains 9 into 10 की पार 6 crystals, यानि कि दूसरे side के होगा हमारा number of crystals का, तो पहला part हम इसको solve करते हैं, उसमें के given हैं, जिमारे पास 2 kg sugar था, तो number of crystals कितने थे, 9 into 10 की पार 6, जिसको मने क्या लिखा था, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 into 10 की पार 6 को यह लिख सकते हैं, कोशिन में में दिया है, find करने को, कि 5 kg sugar में कितने number of crystals होंगे, values पूट कर दो formula में, direct proportion में यह ओले टेबल में होंगे, कि 2 kg sugar में इतने crystals है, तो जिए हमने sugar का weight यानि कि और kgs में increase करते हैं, तो number of crystals पे जादे ही होंगे, तो यह क्योंगे हमारे direct proportion, x1 upon y1 equal to x2 upon y2, x1 है 2, y1, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, multiply 5 kg sugar में कितने हो जाएंगे, y2 यह हमें find करना है, यह से cross multiply कर दो, 2 multiply y2 equal to 5, multiply 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यहांसे हमारे y2 की value find हाजएगी, इसको solve करके, 2 को यह divide में चले जाएगा, यह solve करके हमारे y2 की value हाजएगी, 2.25 multiply 10 की power 7, इसको solve करके हमारे इतनी value हाजएगी, y2 की, तब इसको लिख देंगे पूरा आगे, answer हमारे क्या जाएगा, hence, in 5 kg sugar, the number of crystal, यानि कि number of sugar crystal, is equal to 2.25 into 10 की power 7, सेम ऐसे हमारे second part है, second part में हमें के करना है, कि अब यहापे हमें कितने sugar दिया, 1.2 kg of sugar, इसमें भी same होई होगा, एक साथ table बनेगा, दूसरे साथ हमें के find करना है, कि number of crystals, इसका second party सेम ऐसे solve होजाएगा, question number 8 है, यह question number 8, question number 8, 9, 10, यह हम अपनी next video में solve करेंगे, आज के लिए हमने, question number 5, 6, 7, यह solve करें, second part इसका खुद से try कर लेना, अगली video में, 8, 9, 10 question solve करेंगे, thank you,